आप सभी का स्वागत आज हम पहुंचे हैं उतराखंड की राजधानी देहरादून की धरंपूर विधानसबा सीट पर हमारी धरंपूर विधानसबा के अंदर सबसे बड़ी मलीन बस्तिया हैं आपने कहा उसको कंट्रोल में करेंगे स्मार्ट सिटी के नाम पर जगे जगे खड़े हो रखें जहां तीन गड़े हुआ करते देमां 30 गड़े हैं सरकार का मतलब होता है खुछ चलाए यह हाई कोट चलाएगा नियाले के मामले को सरकार दखलाना जी नहीं कर सकती है नमस्कार न्यूजवर्ड इंडिया के खास कारिकरम किस्सा कुर्सी में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ सुभाश गौड आज हम पहुंचे हैं उतराखंड की राजधानी देहरादून की धरमपूर विधानसभा सीट पर जहां से हमारे साथ कहीं महमान यहां पर मौजूद है अगर बात की जाए भाजबा से हमारे साथ शुशिल गुपता जी मौजूद है उसके साथ ही अगर बात की जाए नितिन रावजी हमारे साथ मौजूद है कॉंगरेस से इसके साथ ही यूकेटी से हमारे साथ मौजूद हैं भादूर सिंग रावजी और आम आधी पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं हिमानशू पुंड़ीर जी आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे खास कारिकरम इसके साथ ही सबसे महतपूर्ण चीज ये कि इस सीट पर पिछले साड़े चार सालों में कितना काम हुआ जनता कितना खूश अपने विधायक से है और इन साड़े चार सालों में विधायक ने जनता के लिए क्या कुछ बड़े वादे जो किये थे वो पूरे हुए या नहीं कि इस पर हम चर्चा करेंगे चर्चा की शुरुवात भाजपस ही कर लेते हैं सर आपकी सरकार डबल इंजन की सरकार विधायक आपке कितने विकासकारे साड़े चार में आप देखते हैं धरमपूर विदाइक जीट पर यदि मैं सभी विकासकारियों को गिनाने की बात करूं तो शायद समय कम पड़ेगा जिन वादों को लेकर के हम जनता के बीच में आये थे 2017 में उन वादों को लगबग हमने सभी को पूरा कर दिया है या पूरा होने के और अगरसर हैं हमारी विदान सभा नया डवल्विंग छेतर है सड़कों अजाल बिचाने काम हमारे विदाइक जी ने किया है पेजल की बहुत बड़ी समस्या थी उससे संभूर निदान माने विदाइक जी दवारा हुआ है कुछ चेतर जल ब्रहों से बहुत अधिक परिशान सभी को रहात दी गई है ये आपकी तरफ से कहना है लेकिन अन्या डल के लोग भी हमारे साथ मौजूद हैं सबसे पहले कांग्रेस से बात करते हैं जिस तरीके से उनके प्रतीन इदी कह रहे हैं कि बहतर व्यवस्ता हमने दी है लगता है क्या इन साड़े चार सालों में कु सबसे पहले काम बाड़ांटी दी पार्टी द्वारा किया गया है यहां पर रोड़ कम दिखती है तलाब जादा दिखता है और दूसरी बात इरोंड ने अभी बैनरों में अपने लगाया कि पांच्छो बीस क्रोड़ रुपे भाड़तीन पार्टी द्वारा धर्मपूर समय से विधिन पार्टी के विदायकों बोल रहे हैं यहां पर विदानसभा सीटों पर चुनाव लड़े की देखते हैं इनके प्रतिनेति क्या कहते हैं किस तरीके कि आप देखते हैं रणनीती भी अपनी और पुराने जो राजनेता रहे धरमपूरु सीट पर उन दोनों को किस तरीके से आगते हैं इसमें बड़ बड़े जो कैबिने बने हैं वो लोग रहे हैं और इसकी जस्तिती है आप लोगों के सामने है यह जल बराब भी आज की डेट में उसी तरह होता है यहां पर रोडों की समस्या भी उसी तरह हैं अमारी विदान सभा के बीच में जितना बड़ा कोड़े का देर है कि लोग परेशान है सांस नहीं ल रहे बात जो इनकी जो इसम इंट आने सिस्टम के नाम पर आप अइस बीडिट पे बेत जाता है जितने भी ब्लॉब दुकाने इस्ट के पास सब पर पानी जाता है जैसे तने भी झाल संदब्स में एदा उसी मेडिया है एक पालाब जाना बदिया तैने ऑनलों से बचाए गई है तायलों में भी कि दोनों साइड से 3-3 फूट बचाया गया है तो कहिना किसम से बरिष्टाचार की सरकार और दोनों पार्टियों ने एक दूसरे के ऊपर बरिष्टाचार लगाने के लाबा कोई काम नहीं किये तो आप चाह रहे हैं कि आप आएंगे तो को सुधार होगा उत्राखंट करांती दल भी हमारे साथ मौजूद हैं राज्ये बनाने में तो महतपूर्ण योजना आपकी रही लेकिन आप जिस तरीके से चुनाव आप लोगों की पार्टी लड़ रही है ये कहा जा सकता है कि आ मैं साड़े चार साल से चमूली जी काम कर रहे हैं बिल्कुल जनता छेटरी की अपने को ठगा से महसस कर रही है क्योंकि बड़ी मुश्किल से इन्होंने पूर में जो विदायक थे दिने सगरवाल को उनको अठाया कि कुछ अच्छा काम होगा लेकिन जनता इस समय पूरी सड़क पांस साल से खुदी पड़ी है और आज की तारी में पूरी रोड जो है हम सड़क पे निकलते हैं तो स्मार्ट सिटी के नाम पर जगे जगे खड़े हो रखे खड़े बरे जाता हैं लेकिन वासे की वासे छोड़ रखे साब के साब उससे कई एक्सिडेंट पर दो बूट गोřे हैं तो यह कम से कम जो हमारा पहले का हुत्रा फंट था अगर उसी स्तिति छोड़े रहनें लहां सिस्टित में रहने देते सर आप ने सुना कि सबी दलों ने क्या कहा आ आपकी जो सड़के थी उनके उपर आज पांई है ए जहां तीनगड़्े वात कर देखिए विपक्सी दिलना कम शिकायत करना है इसके लावा क्या करेंगे कमियां खोजना और इस कमी को बढ़ा जड़ा कर बताना जंता को ब्रहमित करना यह विपक्स का काम है जनता से पूछ लेते हैं कि आखिरकार जनता क्या चाहती है कोई है जो सरकार से सवाल पूछना चाहता हो इन सबी लोगों में से सरकार से सवाल पूछने के लिए हमारे साथ युवा मौजूद है आपका क्या सवाल है सरकार से और खास तोर से छेतरे विधायक से मेरा सवाल बिजिपिस है आप ये अंकल जी ने कहा भी के विपक्स का सवाल जो है भाहमृत करना का है अंकल जी आप मेरे साथ इसी छेतरे भरंपुरी की बात भी होई दिये भी मैं भरंपुरी से आता हूँ आप चलिए जो सामनी पुली चोकी है ना उसके अंदर सामनी इतना बहंकर खड़ा हो रहा है लोग मैं आज दिन देखता हूँ यार मेरी गाड़ी ने गिर जाए मिज़ एकसिडन ना हो जाया आप चलिए बरंपुरी के एक भी सड़क आज बरंपुरी चेतर में बनी हो तो आप मुझे दिखा दीजिए पांस साल पहले पंदरस जो विदायक हमारे रहेपुर में उन्होंने इतना काम किरा थे कि वहाँ पर ऐसा लगता है कि वाकर इसमार से शेशिए ने काम किया लेक आपने बोला था स्वच्च भारत का भियान चलाया था तो आज आप वहां जाकि यह भी देख सकते हो कि कूड़े की जो गंद है आईस बीटी रोड देख सकते हो जहां पर बुल्या बना वहां तक उसकी सुगंद आती है उसकी इतनी बद्द वह हो रहे कि आज तक विनोच हैं उसमें ना गुचा हैं ना सड़के ठीक हैं ना ड्रेजिंग सिस्टम आपका सुधरा है कुल मिला के कहा जा सकता है कि सरकार से सवाल जंता पूछ रही है किस तरीके से जवाब देंगे क्योंकि आपने सुना कि हमारे साथ चली है हम दिखाते हैं आपको सड़कों की हालत की कि बिल्कुल ठीक हम ने इस बात का दावा नहीं करता है कोई नहीं कर सब्सक्राइबाद नहीं कर आपको धूटता हूं दस खड़े बढ़े जाएगा कि कहीं दए धिकल मैं कर रहा हूं दूसरी बदेर बच्चे ने बताया है कि वो दूरगंड का मामला पूडे का मामला वो एक ट्रांसफर स्टेशन बनाये गया था उसमें कुछ वह लिटीकेशन नेले के लिटीकेशन फ़सा मामला है उसे वास्ते में जनता तरशता है हमें भी अच्छा नहीं लगता है उसके लिए वस्ता बन रही है और विदायक तो आपके हैं कर सकते थे काम उनके पास ट्रि और नहीं आप करेंगे बीच सब्रया नहीं लगें तर दूसरा मिरा कहना एक है कि हम जब जाके छेतरी देखते हैं और जो इसे कुडी तो है मैंन ठाग मैं मा भाग नहीं रहा हूं तो मेरा कहना है कि नहले के लिडिकेशन में मामला फजावा है और पूरे सहर से सारा कुड़ा कटा करे जो हमारे वेस्ट मेंजमेंट के प्लांट लगाया था हमारा ट्रांसफर हो वो ट्रांसफर स्टेशन है उसकी विश्टा दुरुस्त होनी चाहिए यह मैं भी कहता हूँ लेकिन हमारी सरकार इसमें लगी है नहले का मामला है यह नहले का मामला बीचे मिनाताब तो समाधान हो चुका होता समाधान किया जाएगा यह आपका कहना है और भी कहीं सारे लोग हमारे साथ मौजूद हैं सर आपका किसी राजिनितिक दल से कोई सवाल क्योंकि सभी चुनाव के मैदान में उतरने वाले हैं बहुत जल्दी मैं सबसे पहले तो आमाध दिप पार्टी अभी यह उगेंदर जी ने बोला कि यह सामने रोड बन रही है इस रोड पे पिछे 15-20 साल से जो है कम से कम 3-3-4-5 फूर गड़े थे आज जो है इसमें टैल लगी है और टैल के बाद जो टैल की रोड बनती है तो वो सारे पौन सवाल सवाल पूछा जा रहा है आप से जवाब नहीं लिया जा रहा कि आप लोगों ने क्या काम किया सवाल कोई हो आपका पार्टियों से काम कर रहे है कि मैं कहरो कि 20 साल में यह काम आपने चार सालों में किये वो बीस सालों में नहीं है आपका कोई कहना है इन सभी राजन सवाल भाजपा की और साहा है जो हमारे नेता जी है उनसे पूछना जाता हूं सर ने जस अभी मेंशिन किया है कि यहां पर जो कुड़ा का जो इशु चल रहा है वो कहरें नयाले में फसा हुआ है हुआ है थी एवे यहां चाहिए नहीं गया तो मैं है चाहर है हुआ कि जब पिसले साठे शाल साल से आपकी सरकार थी तो यि اе आप प्रॉपली अगर उस कोड़े का या पानी हो सड़क की समस्या अगर उसका प्रॉपर ऐलोकेशन करके उसको अगर एक्जगूट करते हो प्लान को तो यह नौबत नहीं आती अगर आप मास्टर प्लान बनाते तो भाई साब आपका कोई सवाल राजनी तिक दलो से मेरा वाजबा के अलावा सभी अन्य राजनी तिक दलो से जो है सवाल है कि अभी आप लोग पर जो है टिका टिपड़ी कर रहे हैं आप लोग अपना वीजन मताईए कि जो है आप लोग जो है जो चीजे छूट गई उसको कैसे ठीक करेंगे जरा बताएं आप जरा मेरे को या तरहा सबसां डाटWestrachand कि उत्रकार का लोग वे हामालर्आ अपन और इस संघट के उत्ट है यह जो अगिज़ Kalb लोग कोना कि टारश जगिए तौ गष्टार के सर्कार का मतलब होग यह तरकार का मतलम होगा इस सर्कार का मतलब होता है छुच चलाए यहा को छांए ति कि आपकी कोठ काम मैं आपके उस यह निरसा नर्देश में तभी तो कोठ में जा रहा थाben हो हदी आत्मी हार जीज में आपके बहस्टा टाल हर चीज में लडि चार हर चीज में सَर बास्टा चारह जब किनui मामले प्रस्थे जब आप किकी माँले और सिख्षा का रुका हो एसा नहीं है यह सभी बातों बोल देने से नहीं सटकार दखलाना जिने कर सकती है अबहुत क्यों नहीं होती है पहतर हो रही है काम करनी की है कि बताना चाहता हूं एक चार साल पान साल पहले एक मामला चल रहा था के साथ एक सब्सक्राइब की है तो जनता ने जो निन्य दिया इसे पता लगे उन्हों कितना काम है था मेरा सीधा सवाल सबसे तो पहले बीजेपी से है सबसे में चीज युवा बेरोजगार है विए ड़यट फ्यूचर ऑफ अर्लीज युवा ब्राइंट करें शिक्षा में पैसा लगा रहे इसकूल में कोलिज मे जा रहे पर हमें रोजगार ना मिल इसका फैदा क्या है इसका फैदा क्या है शिक्षित सब है यह र बंदा सिक्सीतule चॉइब यहाँ सहर्थ handles हम चाहते हैं कि जो अन्या लोगों ने अन्या दलो से जो सवाल पूछे थे आप लोगों का विजन क्या है जैसे कि सभी लोग पूछ रहे हैं कि आप लोग चुनाव के मैदान में तो लड़ना चाह रहे हैं लेकिन विजन क्या है किस तरीके से जंता का भला करेंगे सर सबसे पहले तो हमारा विजन जो है वो विजन यह है कि जब हमारी सरकार आये 2022 में सरकार बनने के बाद पहले दिन से हम काम करना सुरू करें लास्ट के चार साड़े चार साल बाद काम करना सुरू ना करें अगला विजन ये लोग जो परिशानी है, उनकी परिशानी कैसे दूर करेंगे, क्योंकि आप भी परिशानी दूर नहीं कर पाई, अन्या राजनी दिदाल कह रहा है, कि हम आएंगे तो हम कुछ करके दिखाएंगे, आप ये बताजी से परिशानी दूर होंगी, लोगों के, काम उता उनका जवाब देना उनके समश्याओं का समधान करना आज के वर्तमान समय में ऐसा हो रहा है कि सरकार सवाल का जवाब देने के बजाए सवाल पूछ रही है लोगों से तो आप यह बता हैं कि कोई भी कारे हो सबसे पहले ही तो डंप मैं दूसरी रही है आम आदी आपके पास फिर से आएंगे फिर से आएंगे आम आदी पार्टी चुनाव लड़ रही है आप लोग कह रहे हैं कि हम 5000 ये आम आदमी का दिकार है, आमा आदमी का हक्ति जो उसे मिलना चाहिए जब बड़े बड़े नेता लोग बड़े- बड़े मंधरी लोगों को बजली मुफ्त मिल चकती है तो ntो उस आदमी विए सो श्ख रहे हैं जो पंग्ति में सबसे आखरी में खड़ा है ।ब सो पाड़ी छेत्र नहीं है दर्मपूर विदान सभा के अंदर सारी प्लेंज रोड रहें बड़िया इंफ्रास्क्षर है लेकिन जो यहां पर जो मुल भूत सुविदायन लोगों को मिलनी चाहिए वह नहीं मिल रही है मैं गिनवाता हूँ अभी कूड़े के डेर बात हुई चलिए अब कूड़े के डेर को खतम करते हैं दूसरी उस पर आते हैं हमारे धरंपूर विदान सभा के अंदर सबसे बड़ी मलीन बस्तियां हैं जिसका की बड़े से बड़े निताव लोगों ने हर साल पांसाल साथ आती है उनको वहां से डीम के ओडर आते हैं नाले पे नदी के किनारे कोई नहीं रहेगा तो वहां से तोड़ना पड़ता है हर सरकार उन्हें लॉलीपॉप देती है कि मलीन बस्तियों के आपका प्रोपर तरीके से आपको घर दिये जाएंगे सब कुछ किये दिये जा है तो आपकी एक भी सीट नहीं आए किस तरीके से देखेंगे और किस तरीके की तैयारिया रहेगी क्योंकि उत्राखंड बनाने में बड़ी भूमिका रही है यूकेडी की आज जो लोग सत्ता कर रहे हैं वो बोलते थे कभी उत्राखंड नहीं बन पाएगा और आज वही लोग इस पर राज कर रहे हैं तो ऐसी जहां तक सीट की माल यह लोग आज भी बोलेंगे कि सीट नहीं और सीट हम लाके दिखाएंगे चेटर में जहां तक इस चेटर का है अगर इमानदार है मैं बोल रहा है जो भी विरायक बन रहा है अगर वो इमानदार हila पूरब चाम करे तो क्यों पूरब कार लिए होगा चाहिए को बारी मैं बोल रहे हैं एक आबादी इस के शटर पर बता ओ किसके लिए बना रहा है यह बोल्डर के लिए या भूम आप यहां के लिए, आबादी अगर होती, तो यह सड़क अभी न बनती, कई आबादी वाले चेतर हैं, आबादी वाली गलियां, वहां आज भी वासी काम रुके पड़े हैं, इसमें एक भी क्योई मकान नहीं है, और दूसरा, कारगी चेतर में देखो, यह बीच मे अभी खोदी सड़क, लगाई, लेकिन क्या हुआ, एक मैने बाद फिर टूट गई, कोई भी विधाय कि इमानदारी से काम करेगा, काम नहीं करता, अगर करता, एक सड़क ऐसी बनाए कि दस साल तक चले, क्यों नहीं होता, सर, कहीं आरोब लगाया, आपने कॉंग्रेस का आ लगाया हुआ, जरे लगाया, तो अब जुन का जरूँ है? सब सवालों का जवाब है और दूसरी बात ही है कि इतने बड़ी विदान सा प्रारा मुत आंतीम दिन तक काम होता है कि आज क्यों नहीं कराने के लिगे वो तो बसा getting मौ जा रहे हैं अगले फा शाल की बात कर रहे हैं यह चलेगे पांग्साल की भात कर रहे हैं कंग्रेस सरकार में करने की प्रिक्रात चल रही है कै sett h पूरी होगे उन लोगे क्योंकि काफे परेशान लेते हैं रोगे जल्दी होगी बूरी होगी बजल आप चाहते हैं कि कि बात कर रहे हैं धोका देने की बात कर रहे हैं तो आप बताइए किस तरीके से होगा पांच साल तो चले गे उनके आपको चुनाव का समय बचाए घोशनाए होंगी पूरी कब होंगी सर मुझे लगता हुआ पूरी होने वाली नी है क्योंकि अगर आप रिजिनली देखें स इसमें से 112 करोड उपे उन्होंने रिषी विहार के नाला और सड़क के लिए लोकेट किया तो मुझे ये पूछना है कि हम धर्मपूर छेतर में रहते हैं अगर जनता को इसी तरह आपके पास आना पड़े विरोध कर के कि सर हमारे बजली ना पानी ना सड़क है रोजगार तो बद तब कुछेंगे हमें मालूम नी रोजगार हैं स्वास्ते संबन्दी हैं आपने का हम गिनाते थक जाएंगे जो हमारी उपलबदिया है आपके मैनुफेस्टों में था दोजार सतरह में कि आप जो एजुकिशन का जो व्योवासाही करण हो रखा है आपने का उसको भी मदद नी करी है तो एक के बाद बहुत सारी ऐसी इस्यूज है जो आगर हम डिबेट चालू करें तो बहुत लंगी हो आज भी वैसी ही है जैसे दो हजार सतरह में थी ऐसा लोगों को कहना है और भी कहीं लोग है उनसे पूछेंगे आप बताइगे क्या समस्या आपकी है पारशद किसके है कौन सी सरकार के वह आज तक घर से बार भी नहीं आती है ना गरीबों की सुनती है और गरीबों पर अच्छा पारशद से भी नाराज है आपका कुछ कहना है अभी इन्होंने ऐसा बोला कि क्या कहते हैं बीजेबी सरकार ने हर्जे के सड़के बनाई सब्सक्राइब और जैसी चुनाओं की निति आने लगी तो उसी समयनों ने सड़के क्यों तैयार करने लगी यह बताओ काम शुरूप चुनाव आपके बाइसाब कॉंग्रेस पार्टी भी हम देख चुके हैं भाजपा सरकार भी देख चुके हैं जो पार्टी आज खड़ और किस परपस के लिए कर रखा हम आप यह भी बता देते कि आम आदमी पार्टी बिना सरकार के होते हुए हमारे फाइदे दूर कर रही हैं तो क्यों ना हम अपनी सरकार आम आदमी पार्टी ही लाएं तो क्या आम आदमी पार्टी क्या कर रही हैं हमारे कई ऐसे काम थे जो हिमान्शु भाई ने हमारे करवाई हैं बिना सरकार के होते हुए जो कि सरकार का दायतुता हमारा वो काम करना लेकिन सरकार द्वारा कोई भी काम नहीं किया गया है जो कि हमारे हमारे हमान्शु भाई ने करवाई है तो आप हिमान्शु जी के सपोर्ट रहे हैं कोल में लाग कितने लोग चाहते हैं कि आम आदमी के सरकार आए जो घोशना है यह आम आदमी की तरफ से पूरी पूरी की जाए आप कुछ कहना चाहरें पहले तो मैं जिसे बढ़ा है वैसे कुछ आमी तरफ से सर्त ही, और लोग बोल क모णsyग के एंके लिए हैं, पर बैसिकळिनी आमामी पाठी जो क्वेरा एंक बेन बार्परा।िदो अपनी सर्कार मा रही है। जर Ilene Means तर और अपने पनमे प्चल देनों का 1 よね का 1 क 0 5027 रोजगार देंगी। उनको जिनको रोजगार नहीं मिला है तो मेरा कहना है कि ऐसे बहुत सारे आंकने जैसे सेंटर फो और एंप्लॉइमेंट रिसेर्च है मुंबई बेस एक डाटा सेंटर है ऐसी सेंटर फो टास्क मैनेजमेंट है जिनके आंकने कहते है कि डिली उन अफ दी टॉप 10 का सिडिस मे पिछले साथ सालों में यतना मैं पूछना चाहता हूं दूसरा आप कहरें कि साड़े तीन सो इनुडा बिजली फिरी दे देंगे आपका नारा था कि बिजली हाफ पानी माफ तो मेरा कहना का मलब यह कि जो सरकारे भाजपा हो या कॉंग्रेस हो उन्होंने तने साल यहां प जाने जा रहे हैं और अपने इस तर पे सारे लोगों ने अपनी बात रखी लेकिन वास्तविक रूप से यहां पर युवा उत्राखंट की बात करें तो यहां यहां पर युवाओं की जो प्रतिसात है वो सबसे यादा है रोजगार की बात करें हमारे भाई ने बताया कि जो युवा है उनको पेपर देने पड़ते हैं उसके बाद हाई कोट में की सण में जाना पड़ता है उसके बाद अंत में तब तक उनकी एज चले जाती है तो कहीं न कहीं हमारे प्रदेश का जो युवा है उनकी समयसे हैं आज वहीं की वहीं है हमारी मातर सक्ती वहीं की तो आज राजम आएगा तो बहतर काम करेगा और आधी पाटी से कहीं लोगों के सवाल हैं फ्री की चीजें आप देने को तयार हैं लेकिन दिली में काम करने को तयार नहीं है उसको किस तरीके से बताता हूँ कि जो विजन जो पूछा जा रहा है कि आप रोजगार कैसे देशए इसके नदर अपार संभावना हैं जिसके अंदर सेम लोगों को रोजगार दे सकتे हैं एक इसान की पहली नियत जाता है और नहीं देना चाहता है लो मेंसान को देना उब चाहता है जोनों सर्कारों को 12 hammer 2 उच्प देगार थी धूरिए हमें एक बार मौका देके ध आपने नाम सुनाओं को सुज़ेलैंड का हमारे उत्रखंड के अंदर एक से एक ऐसी अच्छी जगाएं जा सकती है अगर वहां पर टूरिजम बढ़ाएं जब जब वेपार बढ़ेगा तो आटोमेटिक लोग आएंगे वेपार बढ़ाएंगे आपका शेतर से लेकर कोई रहा हुआ कि हमारे बड़े वाई इंहांस भाई ने बोला कि प्रेटन को लेकर उने सवाल गया तो सबसे पहले तो कॉंगरेस पार्टी के दोारा प्रेटन को लेकर कितने काम किये वो सब को बत दें जो तीरी जील है वाज देने लोगों को रोजगार दे रही है और जो कार राजधानी देहरदून के धरंपूर सीट किये उसे किस तरीके से देखते हैं क्योंकि हम भी कहीं बार गुजरते हैं पानी से बहते वे देखिए हरगवार बाइपास रूड जिसका चोड़ी करन प्रस्तावी था और बहुत लंबे समय से विवादों फसा था वो बन नहीं प अगली बरसातों में आपको शाइद दिखाई नहीं देगा करें प्रहरमोच चुका है तो जो वर्तमान में विधायक हैं वह मेर भी लए लगबक 10 सालों तक उन्होंने मेर पत्समाला लेकिन यह जो समस्याएं थी यह मेर की भी जिम्मेदारी बंती थी उसमें की उनको करें लेकिन आप जो इस्तिती हैं पिछले 10 सालों से लेकर अभी तक आदमी तैरता हुआ ही जा रहा है बरसात में तो यह उमीद की जाए कि अगले 5 सालों में आपके सरकार आती तो यह पूरी होगी या फिर 5 साल बाद आप फिर बोलेंगे कि फिर मौका दीजी बहुत जल्दी बहुत जल्दी यह सुखरने वाला है और जहां तक बात है हमारे मेरे मेर के आपने बात जिम्मेवारी होती है परंतु सरकार मेर से उपर होती है और सरकार हो जाएत होता है कि उसके डिफेंड कर देगी आप उसको यह उजना को कैसे काना करना है जो पिछले 5 साल नहीं क्योंकि साढ़े चार साल तो कारे काल को हो गया रेल्वे फ्लाइवर ब्रीज दिया नमने उसा कारे प्रारम हो चुका है और चार या पांच महीन अदर जन्ता होकर गुजरेगी जन्ता को फायदा मिलेगा इकाई सारे लोग हाथ खड़ा कर रहे थे हुंसे पूछेंगे क्या क्या सवाल पूछेना चाहते हैं मैं भी सवाल पूछा था बिजेपिक से कि आइस बिटी पे जब इतना पानी हो जाता है कि हमें भी उसमें गुजरना पड़ता है तो मेरा सवाल अपने विदायक जी से है विनो चमली जी से है कि विदायक जी तो नहरू कलोनी में रहते है जो के Mississippi में भी वो चेतर नहीं पड़ता है। फ़रखन नहीं पड़ते ही तो आप रहे शेतर करतेये वो मलता है। जूलो तूहुल है तो यह कॉनर मुट के बता है। वो बुदायिक रहते हैं छेतर में वो कभी आते नहीं है। अगर दो बार बीज एपी के विधायक आया है तो भी अपने लोगों के पास तो छेतर उम होंगा है नहरू के पास खादे नहरु के लोगों से उनकी वैसे बाइस अपाजी कोई सवाल किसी राज नीतिक दल से? मैं देख रहा हूं बड़ी देर से आप देख रहे हैं सभी को सुन रहे हैं कुछ आप के आप पहुंचे हैं तो कुछ ने कुछ सवाल तो जरूर होगा आपका भी देखिए मैं यह कहना चाहता हूं कि आज भारती जनता पार्टी विकास की बात कर रही है मेरे रहे हैं कि हमारे वाडी बहुतेर में हमारे पार्ट साथ है आलोग जी भारती जंता पार्टी के हैं तो कोई हर ऐसा काम उन्होंने कुछ नहीं कर रखा है सड़के बिल्कुल खराब है हर चीद खराब है बस एक गाड़ी लेके खड़े हो जाते हूं मच्छडानी मानने के लिए बस एक ही कारे रहता है उनका द्धरमपूर की बात करें तो धरमपूर में काफी जगां देखा जा रहा है तो अस्वस्त लोग भी रह रहे हैं जहां पर स्वच्चता के नाम पे एक परसेंट भी कोई कारें नहीं किया जा रहा है जबकि जो हमारे पूर्व मेर साहब है विनोच चमुली जी उन्हीं की विधान सभा प्लस विधायक वहीं के उनके द्वारा एक परसेंट भी वहां पर कोई कारें नहीं किया जा रहा है सडकें ऐसी लग रही है कि आप कोई टमाटर प्याट डाल के चलो तो चटनी बनके वापसी लोटकिया सब्साब आपका सीट इस सीट पर विधान सबा सीट सब्सक्राइब कोई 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 लाइस सर्कार थोरी शुरी ना बन जाएगी गार के जवाष बहुत जवाब देगी उत्रा खंड की अडना दो कोई कोई सवाल? है मैं का व्यति है कि जैसे सक्वार का तो shaping दो मेह नी ऑन जदी मोहि क्वाः मेह चांगाल में तो हम पो Всёका Clinic मैं उससे पूछता हूं अब उसको काम दो ना आप खाली उसको और बैठाकर और अहिंसा करेगा बविस्टी के लिए और युवा के लिए एक अंधेरा खोद रहे हैं कोई भी राज्य कोई भी देस अपने युवाओं को के साथ लेकर चलता है काम करता तब तरक्की करता है न करोनकाल में बहुत सार जनको डिए तो नहींदा पूछत है टो नहीं सवाल पूछ के कोई फाइदा नहीं है अब की आपकी कहना चाह रहे है कि भाजपा नहीं जो क्पूरान हमने सवाल पूछी तो उन पर काम नहीं किया तो आगे पूछ कर क्या फाइदा आपका कोई को नकाल में वहत सारे एसे लोह थी झो को सा CC राशन नहीं गये तो उनको राशन दिये उन्होंने और अपने कहीं तरह के उलिजै को इसे उन के बहुत कारे कि उसके उनको जना को मौका देना ची एमने से पूछन का विजिन क्या है वह दर्मपुर जनता के लिए क्या करना चाहते है विजन क्या है कॉछग्रेस का ये बी बूछेंगे सार कोई सवाल अपका अन्यी राजनेतिक दल से सवाल तो निदा भी मेरा कांग्रेश से यह है कि पिछले 15 साल जो है कांग्रेश का सासन रहा जितना पिछले 15 सालों में दरंपुर विधान सवा में काम निवा उससे दुगना जो है इन 4-4 सालों में आपकी सरकार ने किया तो सर आप लोगों के इस पक्ष में कहीं लोग नजार आ रहे हैं कि यह हम UKT को मौका दिया जाए तो कुछ करेंगे आप कोई वीजन बताइए इस सीट को लेकर जिससे आप चाहते हैं कि आपकी सरकार बनें देखिए हसाइना यहां पर अगर इमानदारी से काम किया जाए तो बहुत कुछ हो सकता है जो एक विदाय की मद आ रही है उसको सही जगे पर लगाएं जैसा मैं नहीं भी बोला यह ऐसी जगे पर लगा के कोई पादा नहीं जहां पर जरूर होता है और जो भी चीज सबस्ते हैं ऑटे तो यहांँ अपार विकास कार आ हाँक सबस्तों नहीं तो मंदल मामंतरी ने क्यों इस्तीफा दिया पार्टी से एक हम अभी सबसे महतोपूर चीज के आपका वीजन क्या है आप अपना वीजन बताई सबसे पहले देखिए सबसे पहले तो हमारा वीजन यह है जो इतना अप इनों ने जो सड़कों का जाल बिछा है जहां पर नतलाब दिख रहा है सबसे पहले जो मुल्बूत सी सुविधाई होती है ज सबसे बड़ी चीज हमारा काम जोगा बैनरों में नहीं दिखेगा जमीनिस्तर में दिखेगा सबसे पहली बात यह कहना चाहूंगा कि आमाधी पार्टी ने भी बहुत से यहां पे घुश्टने की तो मैं अबसे पहले कहना चाहूंगा जो राज्य हमारा बनाए जदी यह तो आमाधी पार्टी आज इतने बड़े बादे यह क्या बोलता है ऐसे बाते ना करती यह राज्य को बनाने के लिए कई उत्राखंड करांते दल गए बड़ा एक योगदान है आप से भी सवाल बूचे कहीं आरोब आप लोगों पर लगाए कि फ्री का हमें कुछ नहीं च जो लोग उत्राखंड के नदर रहते हैं जो जो गली मौले में जो आम आदमी रहता है वही उत्राखंड चुनाव लड़ने वाले हैं दूसरी लोगी चुनाव लड़ने के सर अब से ज्यादा सवाल सरकार से पूछे गए हैं सभी पार्शत काम नहीं कर रहे हैं सरकारी जम सब्सक्राइब। वोटर है उसके बीच में आप जाएंगे वो बताएगा किस के का उनके समर्थ पूंचते हैं जब नेता पूंचते हैं जब नेता पूंचते हैं तो समझ चाहें लोगों की होती है तब ही सरकार से सवाल पूचे जाते हैं मैं जारून आपको समझ से अभी मैं जब आप मुझे मैंने रेडियो फ्लाइय और गुज की बात की अभी हमारे इसे विदानपुर विदान संभावी एडीबी के माद्यम से जो जिस पूरे आदे जिदान संभा शिवरेज का कम बिलकुल नहीं है उसका प्रियास किया उसका स चारसो पचास क्रोड के रुपे सब्सक्राइब और उसे होने वाला है और दूसरी बात यह अपना जो यह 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 लागपूल है यहां से जो मैं तिरिस वाली जो रूड है अप लोग विकास कारे करने जा रहे हैं सर एक और सवाल मेरा आप से आप चुनाव लड़ने जा र प्रदेल को यह वेले उसां ठाल मैं सब कर दोड़ने का Carry है ऐसा हैं किसी को भी अपने आगे नहीं मानते सर क्या देखते हैं को बहतर इस बार बात करें यह देखिए अभी हमारे भाई ने भी बोला कि उर्जा परदेश होने के नाते उत्राखंड यूपी और दिली को बिजली दे रहा है तो इनको तो जरूती नहीं हो आँ से फिरी बिजली लेने की अगर उत्राखंड को उसका हग भी मिल गया ना तो उत्राखंड जो है दिली को पाल लेगा आज हमारी परिसंपतियों पर यूपी और दिल्ली का अधिकार है अगर हमारी परिसंपतियों का ही बटवारा ठीक से हो जाए तो उत्राखंट के बास बहुत कुछ है देने के लिए एक आखरी सवाल सभी राचलितिक दलों से लेते हैं कि क्या उनका वीजन है किस तरीके से वो काम करेंगे और क्या जनता का जो प्यार है वो उन लोगों को मिल पाएगा नहीं मिल पाएगा सर आखरी सवाल आखरी जवाब कितनी तयार आप और किसे अपना मानते हैं कि जो आपको टक्र दे सकता है इस 2022 के विधान सभा चुनाओं में सबसे पहले तो एक मैं सबसे पहले बोलना चाहूंगा जो आपने बढ़ देंदा पाड़ी के हमारे प्रवक्ता को जी को बोला कि आपके लिए सबसे बड़ी चुनाओती इनके लिए यह है कि यह वोट मांगने जंदा के पास कैसे जाएंगे जब उन्होंने विकास का रहे त कि बोलते हैं कि हमारी पाटी ने पूर में तना कारे किया और जंदा को याज़ै है की बाड़्यांता पाड़ी जमी इस अतरव बड़्या से कैना किह थी किसे कि मानते हैं कि होगे लेकिन हम अपना काम जरूर कर रहे हैं हम अपने नितियों को ले के काम करए और hippo विदानसभा की दरंपूर विदानसभा में जो हमारी परटी के विजन रहेगा पूरी विदानसभा में को का Municipal से लेकल किया जा critique इसमें प्रॉपर ड्रेनेज सिस्टम बनाए जाएगा बस्तियां जितने नियमेति करन कराया जाएगा जितना भी यह जो कूड़े का ढेर इन सरकारों से तो हुआ नहीं हम लोग आप लोगों को करके दिखाएंगे कि इसमें काम किस तरह के जाता है रोडों को जाल बनाए जा जाएंगे और भी जो पूल बूच्विदा जो जनता को चाहिए उसके लिए आम आधी पार्टी तनमान धंसे काम करें कि किसी को चुनोती नहीं मानती सर आकरी सवाल किसे चुनोती मांगते हैं सीधा सीधा सवाल मैंने अभी अभी बताया है कि भारतियाजिंता पार्टी के सामने अज कोई भी राजिनी दल खड़ा हो पाने की स्थिति में नहीं है और अभी एक चीज़ और मैं कहना जाओंगा हमारे मित्र ने अभी बताया कि आपने उन जzna आब नोंे गींजे उन साल को कामों को लेकर जन्ता के बास जाएंगे ऐस आपका फिर यूटं कियोंकि पी बोल रहे हैं की साड़े चाह साल के कमोंटर ओल लेकैन है तो शाओने के घ्रहे बाद झाल चुका है जब कुछ नहीं किया होगा तभ Marx ुप में पूछ इप इँक ऊज़ करता तो जो नहीं बदल दो ते मान ऑद तीसरा खे Bj irky ha घआ होता दिनिको ते नहीं को तो झुप झृप सě घर उतरह आ हैं कि लेकोjadi कि दल ने इस राज्य को बनाया वही सावारेगा ये घर की फ़ा उत्रा खंट करांती दल का तो एक तरह से घर हुआ अज़ नहीं करके दिखाएंगे तो वहीं कॉंग्रेस का कहना है कि हम से आगे कोई नहीं सीट पर कुल मिलाके कहा जा सकता है कि धरमपूर की जो जंता है वो वोट देकर आखिरकार किसको चुनाव मैदान से विधान सभा तक पहुचाती है ये एक बड़ा सवाल हो जाएगा अब देखना होगा कि बाइस के चुनावों में कितना फाइदा किसी राजनितिक दल को काम करने से मिलता है या फिर बयान बाजी करने से तब तक के लिए हम झाल झाल